Israel अपने कट्टर दुश्मन Iran के हमले के बाद अपने विकल्पों पर विचार कर रहा है। वहीं जब बाइडेन से पूछा गया कि क्या Iran की तेल सुविधाओं पर हमला करने वाले Israel का समर्थन करेंगे, इस पर उन्होंने कहा कि हम उस पर चर्चा कर रहे हैं। उनकी टिप्पणियों ने वैश्विक तेल की कीमतों में वृद्धि में योगदान दिया है और मिडिल ईस्ट में बढ़ने वाले तनाव ने व्यापारियों को आपूर्ति व्यवधाओं के बारे में चिंतित कर दिया है। Joe Biden ने कहा कि आज कुछ नहीं होने वाला है। राष्ट्रपति ने कहा कि वो Iran के परमाणु स्थलों पर किसी भी इजरायली हमले का समर्थन नहीं करेंगे। Israel के संयुक्त राष्ट्र के राजदूत डैनी डेनन ने सीएनएन को बताया है कि उसके देश के पास जवाबी कार्रवाई के लिए बहुत सारे विकल्प हैं और वो तेहरान को जल्द ही अपनी ताकत दिखाएगा। एक अमेरिकी अधिकारी ने कहा कि Washington को विश्वास नहीं है कि Israel ने अभी तक ये तय किया है कि Iran को कैसे जवाब देना है। Israel के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने कसम खाई है कि Iran मंगलवार के missile हमले के लिए भुगतान करेगा और Washington ने कहा है कि वो अपने लंबे समय के सहयोगियों के साथ ये सुनिश्चित करने के लिए काम करेगा कि Iran को गंभीर परिणाम का सामना करना पड़े। ईरानी राष्ट्रपति मसूद Pejeshkian ने दोहा में गुरुवार को कहा कि तेहरान जवाब देने के लिए तैयार रहेगा। उन्होंने कहा कि किसी भी प्रकार के सैन्य हमले, आतंकवादी कृत्य या हमारी लाल रेखाओं को पार करने पर हमारे सशस्त्र बल निर्णायक प्रतिक्रिया देंगे। Israel की सेना ने दक्षिण लेबनान के 20 से अधिक कस्बों के निवासियों को गुरुवार को तुरंत अपने घर खाली करने के लिए कहा, क्योंकि उसने सीमा पार से घुसपैठ की और बेरूत में Hezbollah के ठिकानों पर हमला किया। लेबनानी सुरक्षा सूत्रों और निवासियों ने कहा कि बेरूत के दक्षिणी उपनगर दाहिये, जहां Hezbollah का प्रभाव है, गुरुवार को एक दर्जन से अधिक इजरायली हवाई हमलों से प्रभावित हुआ। इनमें से पांच हमले देर रात को हुए और तब हुए जब Israel ने जिले के कुछ हिस्सों में लोगों को अपने घर छोड़ने का आदेश दिया। दहिये पर इजरायली बमों से हमला किया गया, जिसमें मिसाइलें भी शामिल हैं, जिन्होंने Hezbollah नेता Hassan Nasrallah को मार डाला और एक पूरे ब्लॉक को नष्ट कर दिया। रॉयटर्स की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि कुछ हमले बेरूत के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के करीब हुए, जो दहिये की सीमा से लगा हुआ है। Israel की सेना ने कहा कि उसने बेरूत में Hezbollah के पंद्रह ठिकानों पर हमला किया, जिनमें हथियार स्थल और खुफिया ठिकाने शामिल थे। Hezbollah ने रॉकेटों की बौछार से उत्तरी Israel के तट पर हाइफा खाड़ी में सैन्य उद्योगों के लिए Israel के सखनिन बेस को निशाना बनाते हुए नए हमले भी किए हैं। बहरहाल इस खबर पर आपका क्या कुछ कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी देश और विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहें TV nine digital.